हेलो गाइस, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। जितनी इंपॉर्टेंट अपडेट आज की न्यूज़पेपर में आई है और आप सभी के काम की है, वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी आप जरूर दबा दें, जिससे आप लोगों को इसी प्रकार की रियल और ऑथेंटिक अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को।
चलिए गाइस, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आज हम बात करने वाले हैं BIHAR D.EL.ED ENTRANCE EXAM 2023 की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की है। स्टडी गाइड इसमें है, जिसमें आपको पूरे के पूरे सिलेबस के अकॉर्डिंग सामान्य Hindi, गणित, विज्ञान, सामाजिक अध्ययन, जनरल English, तार्किक एवं विश्लेषणात्मक क्षमता आपको देखने को मिलेगी। 3000 से ज्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न, दो आपको प्रीवियस ईयर पेपर यानी सॉल्व पेपर आपको देखने को मिल जाएगी। यहां पर आप देख सकते हैं पूरे बेहतरीन तरीके से यहां पर चीजें डिजाइन किया गया है। सिलेबस भी इसमें आपको दे दिया गया है, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा कि किस टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। आपको चक्षु पब्लिकेशन की ये बुक आपको सभी बुक स्टोर पर देखने को मिल जाएगी। आप कहीं से भी जाकर आप इसको मार्केट में ले सकते हैं या फिर DISCRIPTION बॉक्स में लिंक है, वहां से भी जाकर आप ले सकते हैं। आप यहां देख सकते हैं जो यहां पर PRACTICE SET दिया गया है आपको, दो आपको PRACTICE SET देखने को मिलेगा और इसका आपको सोल्यूशन भी देखने को मिल जाएगा और पूरा का पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग ये स्टडी गाइड है, जो कि आपको किसी भी बुक स्टोर पर या फिर DISCRIPTION बॉक्स में लिंक है, आप जाकर वहां से आप ले सकते हैं।
सबसे पहले हम बात करते हैं 69000 शिक्षक भर्ती को लेकर के, जो कि मामला काफी ज्यादा गर्माया हुआ है। उसी को लेकर के आज लगभग हर एक न्यूज़पेपर में एक अपडेट आई है कि 69000 शिक्षक भर्ती के मामले में आरक्षण पीड़ित जाएंगे डबल बेंच। यानी अब जो ये केस है वो डबल बेंच में जाने वाला है, यानी कि अब इस केस में बहुत ज़्यादा जो है समय लगने वाला है। यहाँ पर बताया गया कि बेसिक शिक्षा की 69000 सहायक शिक्षक भर्ती मामले में चयन सूची को गलत मानते हुए दोबारा रिव्यू करने के लखनऊ हाईकोर्ट की सिंगल बेंच के आदेश के बाद मामला और उलझ गया है। इस भर्ती में आरक्षित वर्ग में बाद में चयनित 6800 अभ्यर्थी की सूची खारिज करने के बाद इन अभ्यर्थियों ने लखनऊ में विरोध शुरू कर दिया है। इधर पिछड़ा दलित संयुक्त मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष सुशील कश्यप एवं संरक्षक भास्कर सिंह यादव ने कहा है कि वह लखनऊ हाईकोर्ट के सिंगल बेंच के फैसले के विरुद्ध हाई कोर्ट की डबल बेंच में विशेष अपील जल्द दाखिल करेंगे। यानी कि अब ये जो मामला है वो डबल बेंच में जाएगा और वहां भी सुनवाई होगी और उसके बाद देखना यह होगा कि फैसला उसका क्या आता है। यानी कि अब जो ये भर्ती है अब ये फिर से एक बार फंस गई है और बहुत बुरी तरीके से अब ये भर्ती फंस चुकी है। तो नई भर्ती को लेकर के तो दिक्कतें अब आएंगी आएंगी, क्योंकि जब तक ये मामला शांत नहीं होगा नई भर्ती के लिए दिक्कत होने वाली है। यहां पर बताया गया कि आरक्षण पीड़ित ओबीसी तथा एससी वर्ग के अभ्यर्थियों ने गुरुवार को राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री को पत्र एवं ईमेल के माध्यम से बताया है कि इस शिक्षक भर्ती में 19,000 से अधिक सीटों पर आरक्षण की गड़बड़ी हुई है। 3 साल की लड़ाई के बाद भी उसे उन्हें न्याय नहीं मिल पाया है। इस भर्ती में ओबीसी वर्ग को 27% की जगह 3.80% तथा एससी वर्ग को 21% की जगह 16.2% आरक्षण दिया गया है। इसे बेसिक शिक्षा नियमावली 1981 तथा आरक्षण नियमावली 1994 का उल्लंघन भी बताया गया है। तो आप यहां पर देख सकते हैं, मेन चीज ये है कि अब इसको रिव्यू करवाने के लिए जो छात्र हैं अब वो डबल बेंच में जाएंगे और डबल बेंच में कब जाते हैं, क्या होता है, वो सब जब हमें इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो आप लोगों को मैं चैनल के माध्यम से बता दूंगा। यहाँ लिखा है कि हाई कोर्ट ने दिया है चयन सूची रद्द कर रिव्यू का आदेश, पीड़ितों ने शिकायती पत्र में लगाया उन्नीस हज़ार सीटों पर गड़बड़ी का आरोप। ठीक है, तो यहाँ पर यह बताया गया कि अड़सठ सौ नहीं पूरे उन्नीस हज़ार जो यहाँ पर सीटें हैं उसमें जो है आरक्षण का घपला हुआ है और उसी को लेकर के जो छात्र हैं वो लगातार निदेशालय पर घेराव भी किए हुए हैं। कल भी छात्र घेराव किए, शिक्षा मंत्री के आवास का घेराव परसों किया था उन्होंने। तो डेली यहाँ पर जो छात्र हैं वो लखनऊ में बने हुए हैं और डेली जो है प्रदर्शन वो कर रहे हैं। ठीक है, बाकी जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी आपको मैं बता दूंगा। अगली अपडेट है वो उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती को लेकर के है। यहाँ पर बता दें, लिखा है पुलिस भर्ती के इंतजार में ओवर एज ओवर एज हो रहे प्रतियोगी। आपको हम बता दें कि पिछले चार पाँच साल हो चुका है, जैसे शिक्षक भर्ती नहीं आ रही वैसे ही उत्तर प्रदेश पुलिस constable की भी भर्ती नहीं हो रही है। यूपीएसआई की भर्ती हुई तो आपने देखा भी कितनी ज़्यादा धांधली उसमें देखने को मिली, बहुत सारी दिक्कतें हुई उसमें। लेकिन जो constable की बात करें तो यहाँ पर अपडेट आई है, यूपी पुलिस में constable भर्ती के इंतजार में अभ्यर्थी ओवरएज हो रहे हैं। अभ्यर्थियों को चार साल से इस भर्ती का इंतजार है। बृहस्पतिवार को अमर उजाला की ओर से छोटा बघाड़ा स्थित सुजीत लॉज में आयोजित संवाद कार्यक्रम यूथ अड्डा में प्रतियोगी छात्रों ने इस मुद्दे को प्रमुखता से उठाया। प्रतियोगियों का कहना है कि वर्ष दो हज़ार उन्नीस के बाद पुलिस constable की भर्ती नहीं हुई है। दरोगा भर्ती तो हुई लेकिन वह भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गई। आरोप लगाया कि यूपी पुलिस constable भर्ती पर दो साल से छात्रों को गुमराह किया जा रहा है। भर्ती संस्था उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की ओर से नोटिफिकेशन जारी किया जाता है कि परीक्षा कराने के लिए कोई एजेंसी टेंडर लेने को तैयार नहीं है। इसमें अभ्यर्थियों के, के, की क्या गलती है? तो यहाँ पर जो छात्र हैं वो यही कह रहे हैं कि जो यहाँ पर भर्ती बोर्ड है वो बता देती है कि टेंडर लेने को कोई तैयार नहीं है, तो इसमें जाहिर सी बात है बच्चों की क्या गलती है, टेंडर क्यों नहीं लिया जा रहा है, उस पर बात करना चाहिए, टेंडर को क्या करना है, कैसे भरना है, वो तो भर्ती बोर्ड की जिम्मेदारी है ना। ऐसे में क्या भर्ती नहीं निकलेगी अगर कोई टेंडर नहीं लेगा तो। तो जो छात्र उन्होंने अपनी बातों को कल प्रमुखता से उठाया और साथ ही साथ यहाँ पर tgt pgt की बात करें तो उस पर भी जो है इन्फॉर्मेशन निकल कर आई, हम देख लेते हैं। यहाँ पर यहाँ पर लिखा है छात्रों ने tgt pgt भर्ती में हो रही देरी का मुद्दा भी उठाया। अगस्त दो हज़ार बाईस में आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी लेकिन अब तक परीक्षा तिथि घोषित नहीं हुई। यानी अगर हम बात करें तो तकरीबन नौ माह हो चुके हैं और नौ माह में अभी एक भी जो है यहाँ पर ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है कि परीक्षा आपकी कब तक होगी और अभी भी कुछ भी देखने और सुनने को नहीं मिल रहा है परीक्षा को लेकर के। यहाँ पर बताया गया कि प्रतियोगियों को lt grade और शिक्षक भर्ती का भी इंतजार है। छात्रों का कहना है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की 6000 से अधिक पदों का अधियाचन मिल चुका है लेकिन भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हो सका। तो ये चीज़ तो बिल्कुल करेक्ट चीज़ है, अधियाचन मिले हुए लगभग आठ से नौ महीने हो चुके हैं लेकिन अभी भी इसका जो है भर्ती की बात कहीं की नहीं जा रही है। हर बार यही बताया जा रहा है कि विषय में कोई जो है विषय की योग्यता को लेकर के कुछ दिक्कतें आ रही हैं, उसी की प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट किया जा रहा है। लेकिन इतनी बड़ी भी क्या प्रॉब्लम है कि पिछले आठ नौ महीने से प्रॉब्लम ही सॉर्ट आउट हो रहा है। तो जो छात्र हैं वो बात बात उठाए हैं कि और कहें कि जल्द से जल्द इसका विज्ञापन जारी हो, साथ ही साथ tgt pgt की परीक्षा तिथि भी घोषित की जाए, क्योंकि छात्र जब तक परीक्षा तिथि नहीं आएगी तब तक वो किस तरीके से एकाग्रचित होकर पढ़ पाएगा, दिक्कत होती है ना इसमें। ऐसे में आठ नौ महीने से कुछ पता भी नहीं और आगे भी नहीं पता कि कब तक क्या कैसे होने वाला है। तो छात्र जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है lt grade को लेकर के और tgt pgt को लेकर के। ठीक है, बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन होगी आपको हम बताएंगे।
अगली जो अपडेट है वो पीसीएसजे प्रारंभिक परीक्षा को लेकर के है। इकतालीस सौ सॉरी, इकतीस सौ पैंतालीस अभ्यर्थी सफल हुए हैं। कल जो है पीसीएसजे परीक्षा का जो है परिणाम जारी किया गया है और न्यूनतम अंक प्राप्त न करने के कारण निर्धारित संख्या से कम अभ्यर्थी पास हुए हैं। 303 पदों पर भर्ती के लिए 12 फरवरी को जो है इसकी परीक्षा हुई थी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने उत्तर प्रदेश न्यायिक सेवा सिविल जज यानी जूनियर डिवीजन प्रारंभिक परीक्षा 2022 का परिणाम बृहस्पतिवार देर शाम जारी कर दिया। आयोग ने इकतीस सौ पैंतालीस अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा के लिए सफल घोषित किया है। पीसीएसजे के 303 पदों पर भर्ती के लिए प्रारंभिक परीक्षा 12 फरवरी 2023 को आयोजित की गई थी, जिसमें दो विषयों सामान्य ज्ञान एवं विधि को शामिल किया गया था। पीसीएसजे भर्ती परीक्षा 2022 के लिए कुल उन्यासी हज़ार पाँच सौ पैंसठ अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे और इनमें से पचास हज़ार आठ सौ सैंतीस जो अभ्यर्थी हैं उन्होंने परीक्षा में शामिल हुए थे। मुख्य परीक्षा तेईस, चौबीस एवं पच्चीस मई 2023 को प्रस्तावित है, यानी डेट भी आ चुकी है मुख्य परीक्षा को लेकर के, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं और पंद्रह गुना लोगों को बुलाया भी गया है, ये भी यहाँ पर बता दिया गया है। लिखा है कि हालांकि मुख्य परीक्षा के लिए निर्धारित संख्या से कम अभ्यर्थी उत्तीर्ण घोषित किए गए हैं। नियम के तहत पदों की संख्या के मुकाबले पंद्रह गुना अभ्यर्थियों को प्रारंभिक परीक्षा में सफल घोषित किए जाने का प्रावधान है। इस मामले में आयोग के सचिव वी के गौड़ ने स्पष्ट किया कि कुछ श्रेणियों में न्यूनतम अर्हता के लिए निर्धारित अंक प्राप्त न करने के कारण निर्धारित संख्या से कम अभ्यर्थी जो हैं उत्तीर्ण हुए हैं। सचिव के अनुसार उच्च न्यायालय में विभिन्न याचिकाएं दाखिल। तो ये फिलहाल आप देख सकते हैं 303 पद हैं और इसका रिजल्ट जारी हो चुका है। मुख्य परीक्षा की भी डेट जो है टेंटेटिव दे दी गई है। तेईस, चौबीस एवं पच्चीस मई को इसकी जो है परीक्षा होने वाली है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है चीज़ें, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इतनी सारी चीज़ें हैं और छात्र जो है लगातार प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर के हंगामा कर रहे हैं। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का जो मामला है अब वो तूल पकड़ चुका है और सभी छात्र परेशान हैं, जिनका चयन सूची में नाम है वो भी, जिनका नहीं है वो भी। यानी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो छात्र ने पेपर दिया था, चाहे उसका सिलेक्शन हुआ था चाहे उसका सिलेक्शन नहीं हुआ था, परेशान सब छात्र हैं। जो लोग नियुक्त का नियुक्ति पा चुके हैं वो लोग भी परेशान हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरे भी नौकरी में दिक्कत आ जाए। तो बहुत सारे छात्र परेशान हैं। हालांकि जो भी इसका निवारण है वो जल्द हो जाएगा, फिलहाल इतनी भी जल्दी नहीं होगी क्योंकि अब डबल बेंच में मामला जाएगा तो फिर डबल बेंच में सुनवाई होगी और तुरंत ही सुनवाई होकर उसका जो है रिजल्ट नहीं आ जाता है, तो समय तो लगे लगेगा ही। बाकी देखते हैं जो भी चीज़ें होंगी वो आपको toppers hint यूट्यूब चैनल से तो आपको सुन देखने को मिल ही जाएगी। तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें जिससे उन लोगों को भी सारी रियल और ऑथेंटिक अपडेट उनको मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय।